सो, दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं जितने भी इमेज है वो सब adobe firefly से बनाया गया है, जो कि आपने पिछले वीडियो में कमेंट किया था कि ये गणेश जी का इमेज कैसे बनाया है भैया आपने, तो ये Prompt मैं पूरा आपको देने वाला हूँ। और स्क्रीन पर आप जितने भी इमेज देख पा रहे हो ये सब ai generated image है और इसका मैं फुल डिटेल वीडियो लेकर के आ गया हूँ और आप भी ऐसा इमेज बिल्कुल बना सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरुआत करते हैं। शुरुआत करने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। तो दोस्तों हम लोग गूगल पे आएंगे और adobe firefly लिख लेंगे और सर्च कर लेंगे और आपके सामने ये जो साइट आएगा ऐसे कुछ आएगा, गेट फायरफ्लाई पे हम लोग क्लिक कर देंगे और यहाँ पर आपका ये खुल चुका है adobe firefly और यहाँ पर हम लोग रेडी है अपने इमेज को तैयार करने के लिए। आप डायरेक्टली यहाँ से भी ट्राई कर सकते हैं, नहीं तो फायरफ्लाई का और भी नया वर्जन आया है वो भी आप यहाँ पर से ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो भी मैं लिख रहा हूँ सेम टू सेम आपको वही चीज़ लिखना है, तभी जा कर के लगभग सिमिलर इमेज बन पाएगा, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे Ganesh ji in water with smoke add some real texture, मैंने ये चीज़ ऐड किया है और देखिए यहाँ पर कितने अच्छे तरीके से मतलब बना करके आपके सामने आ जाएगा, ठीक है। थोड़ा सा ये जो इमेज सब है ना, थोड़ा सा आपको लगेगा वाटर कलर की तरह, जैसे कि वाटर कलर से पेंट किया गया है, ठीक है दोस्तों। क्योंकि यहाँ पर हम लोग का इस कॉर्नर में जो है ना, यहाँ पर आप देख सकते हैं आर्ट वाले सेक्शन में जो है ना टिक लगा हुआ है, वो ऑटो अपने हिसाब से जनरेट करेगा। और यहाँ पर ये देखिए कि हम लोगों का इमेज जनरेट होकर के आ चुका है और यहाँ पे बहुत अच्छा ये इमेज मुझे देखने को लगा और यहाँ पर से इसको डाउनलोड कर सकते हैं आप। और वाटर मार्क को कैसे हटाना है ये तो आप लोगों को आता ही होगा, अभी के समय में नहीं आता है तो नीचे कमेंट कर देना, मैं बता दूंगा वाटर मार्क को कैसे हटाना है इसमें से। और यहाँ पर आप क्वालिटी देख सकते हो ये फ़ोटो का कि ये कितना अच्छा से बना चुका है, ये adobe firefly जो है कितना अच्छा वर्क कर रहा है। इस चीज़ को आप अपने वर्क में इम्प्लीमेंट कर सकते हो, इस इमेज को कहीं भी यूज़ कर सकते हो, आपका कोई भी कॉपीराइट ये सब नहीं आएगा दोस्तों। तो जो लोग भी कमेंट कर रहे थे कि उनको Prompt चाहिए गणेश जी का, तो ये लो दोस्तों मैंने ये दे दिया Prompt, ये जाओ यूज़ करो, इमेज को जनरेट करो और अपने हिसाब से यूज़ करो। और यहाँ पर ये जो मतलब कि adobe firefly का वाटरमार्क है, इसको ऑफकोर्स आप लोगों को हटाना आता ही होगा, ठीक है। तो चलिए इसमें हम लोग कुछ और भी एक्स्ट्रा चीज़ ऐड कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर वाटर है तो वाटर के जगह पर आप फॉरेस्ट डाल सकते हैं, मतलब जंगल डाल सकते हैं, या फिर स्काई डाल सकते हैं, क्लाउड डाल सकते हैं, अपने मनचाहा मतलब कि आपके दिमाग में जो कुछ भी आ रहा है वो चीज़ आप यहाँ पर लिख करके वो इमेज जनरेट करवा सकते हैं। वो सब आपके ऊपर निर्भर करता है और ये जनरेट कर कर के आपको दे देगा, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर थोड़ा सा वेट कीजिए और यहाँ पर ये देखिए मतलब कि फॉरेस्ट मैंने डाला था उस हिसाब से जो कि यहाँ पर ये जो इमेज बना है, तो हाँ मैं ख़राब नहीं कहूँगा क्योंकि अब ये ai है तो ai भाई इतना भी कम से कम कर पा रहा है तो वो बहुत बड़ी बात है। ये सब इमेज आप लोगों को चाहिए तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा गूगल ड्राइव का Link, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, नहीं तो मैं अपने टेलीग्राम चैनल का Link दे दूंगा और वहाँ पर ये सभी फ़ोटो को अपलोड कर दूंगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो।
और यहाँ पर आप देख सकते हो क्वालिटी, यहाँ पे थोड़ा सा कभी-कभी है ना गणेश जी के आँख में थोड़ा सा आपको दिक्कत होगा कि ये आ, मतलब कि आई जब बनाता है, आँख जब बनाता है, तब यहाँ पे सही से वो नहीं बना पाता है ai, ठीक है, क्योंकि इसमें मतलब कि हो सकता है कुछ कमी हो। और यहाँ पर चलिए मैंने जैसे कि यहाँ पे आप क्लाउड लिख करके यहाँ पर मैं थोड़ा सा इसमें कुछ टेक्स्ट चेंजेस कर रहा हूँ। जैसे जैसे मैं चेंजेस कर रहा हूँ आप लोग भी वैसे चेंजेस करके आप अपना खुद का इमेज जनरेट करवा सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिए जैसे कि मैंने Ganesh ji in cloud with smoke add rain effect, मतलब कि मैंने बारिश का इफेक्ट मेरे दिमाग में आ रहा था, कुछ बारिश के इफेक्ट में मैं गणेश जी का फ़ोटो बनाना चाहता हूँ। तो ऐसा कुछ आपके दिमाग में भी आ रहा है तो वो आप एक्सप्लेन कर सकते हो ai को, और ये ai जो है आपको बना करके दे देगा। तो यहाँ पर ये देखिए कितने अच्छे से बना करके दे रहा था, जो कि मेरे दिमाग में चल रहा था गणेश जी का फ़ोटो मैं बारिश के मौसम में देखूँ और क्लाउड भी हो, तो ये आप देख सकते हो, रिज़ल्ट आपके सामने है और वो भी बहुत ही अच्छा। तो इस वीडियो में आप बने रहिए कि इस वीडियो में मैं बहुत सारा इमेज बना करके ट्राई करने वाला हूँ। और इसमें मुझे मतलब कि बहुत अच्छा लगा कि क्योंकि इसमें जो है ना गणेश जी का जो आँख है ना वो भी मतलब कि एकदम क्रिस्टल एंड क्लियर दिख रहा है, बहुत ही अच्छा दिख रहा है और आप इसको देख भी सकते हो। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ पहले। और इसको आप यूज़ भी कर सकते हो, कहीं भी अपना डीपी लगाना है, वॉलपेपर लगाना है, आप इसको ऑफ कोर्स लगा सकते हो। मैं ये सब डाउनलोड करके रख लेता हूँ ताकि मैं आप लोगों के साथ शेयर कर पाऊँ। और आप नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये सब इमेज कैसा लगा और ऐसे ही वीडियो आपको चाहिए। अभी तो मैंने ये गणेश जी के ऊपर बनाया है और भी मैं बना सकता हूँ, आप नीचे बस कमेंट कर देना। तो यहाँ पर मैंने आर्ट वाले पे अभी सिलेक्ट था, यहाँ पे आपने देखना, तो मैंने यहाँ पे फ़ोटो पे सिलेक्ट किया और मुझे मैं सोच रहा था कि इसको थोड़ा सा अपने कंप्यूटर साइज़ के लिए बनाऊँ ताकि मैं इसको वॉलपेपर में लगा लूँ। तो सिक्सटीन इस टू नाइन रेशियो में मैंने इसको चेंज कर दिया और फ़ोटो पे क्लिक कर दिया, इसलिए क्योंकि मुझे ये थोड़ा सा ना एकदम रियलिस्टिक चाहिए। तो मैंने ये चीज़ करके थोड़ा सा मैं देखता हूँ अब क्या कर पाता है ये ai, थोड़ा सा आप लोग भी वेट कीजिए। तो दोस्तों ये इमेज देखने के बाद तो मुझे यही लग रहा है कि हाँ ai बेस्ट करता है, लेकिन हर एक सिनेरियो में बेस्ट नहीं कर पाएगा ai, ठीक है दोस्तों। वन इस टू वन के रेशियो में जब आप इमेज जनरेट करवाते हो ai से तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा इमेज बनाता है, लेकिन जब मैं आप सिक्सटीन इस टू नाइन के रेशियो में जब इमेज जनरेट करवाओगे इससे तो ये मतलब कि एक्चुअली ये कह सकते हैं कि हाँ ये समझ नहीं पाता है कि इसके background कैसा देना चाहिए नहीं देना चाहिए, ये सब थोड़ा सा ये नहीं समझ पाता है। लेकिन हाँ जितना भी कर रहा है उतना वो बहुत अच्छा है। आप लोग दोस्तों नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना कि अगर आप कुछ नया ट्राई करना चाहते हो या फिर आपने नया ट्राई करके देखा है कि हाँ ये Prompt लिखने से बहुत ही मज़ेदार चीज़ बनता है, तो वो मुझे ज़रूर बताना नीचे कमेंट करके। और जैसे कि मेरे माइंड में आ रहा था दुर्गा माँ का फ़ोटो बना करके मैं देखूँ ai से, तो मैंने इसको ट्राई किया, लेकिन रिज़ल्ट देखने के बाद आप सोचोगे कि ai इसको नहीं बनाए तो ही बेस्ट है, क्योंकि जब मैंने ये बनाया तो ai ने कुछ ऐसा बना दिया कि मैंने सोचा इसको तो रहने ही दो।
मतलब कि ना फेस सही से बना पाया, उस ना इफेक्ट दे पाया, ना background इफेक्ट सही से दे पाया, ये सब मतलब कि सही से नहीं दे पा रहा है। तो ये सब आप समझ सकते हो। यहाँ पर अब हम लोग देखते हैं ट्राई करके कुछ और हम लोग बनाना चाहते हैं तो उसका देखते हैं। मैंने मतलब कि बहुत सा बार ट्राई किया कि ये दुर्गा जी का जो मतलब कि Prompt है, मैंने बहुत सारे डिफरेंट वे में लिखने का ट्राई किया कि ताकि ये ai समझ जाए और मैं क्या बनवाना चाहता हूँ ये समझ जाए और ai मुझे जनरेट करके दे दे। लेकिन हाल ही में मुझे लगा कि नहीं, ये ai के बस के बात नहीं है कि ये दुर्गा जी का इमेज ये बना पाए। ठीक है, दुर्गा माँ का ये इमेज नहीं बना पा रहा था, मैंने बहुत सारा बार ट्राई कर लिया। तो चलिए सीधे मैं आपको बताता हूँ कि मैंने और कौन सा कौन सा इमेज बनाया है जो कि सक्सेसफुली बन चुका है और सीधे मैं डायरेक्टली वो शेयर करता हूँ आपके साथ। ये मतलब कि साइट का जो link है मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से जा करके आप इसको ट्राई कर सकते हो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। दोस्तों मेरे दिमाग में आ रहा था कि क्यों ना हनुमान जी का इमेज बनाया जाए ai का यूज़ करके, तो मैंने हनुमान जी का भी Prompt लिख करके देखा, लेकिन इसने कुछ ऐसा बना दिया कि क्या ही बताएँ, मतलब कि गणेश जी के हाथ में गदा पकड़ा दिया। तो I think समझ ai जो है ना समझ नहीं पा रहा है कि मैं किस भगवान के किस भगवान को बनवाना चाहता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ए, मतलब कि adobe generative fill का या फिर आप ये बोल सकते हो adobe firefly का कुछ दूसरा वर्जन भी है जो कि आप ट्राई करना चाहो तो इसको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट ट्राई कर सकते हो। और यहाँ पर इसको ट्राई करने के लिए आपको इसके साइट पे जाना पड़ेगा जो कि यहाँ पर ऑलरेडी मेंशन है adobe firefly dot adobe dot com, यहाँ पर मेंशन है। इसको जा कर के यहाँ से कॉपी कर लेते हैं और चलते हैं सीधे न्यू टैब में और वहाँ से खोल करके हम लोग देखते हैं कि ये क्या बना पाता है कि नहीं, क्योंकि अभी जो मैं यूज़ कर रहा हूँ ये फायरफ्लाई का मतलब पहला वर्जन है। चलिए हम लोग दूसरे वर्जन के ऊपर भी ट्राई कर लेते हैं कि क्या वाकई में ये बना पाता है या नहीं बना पाता है। तो देख लेते हैं भाई इसमें क्या जाता है। तो ये है ना adobe firefly का ये दूसरा वर्जन मैंने खोल लिया है और यहाँ से हम लोग सीधे टेक्स्ट टू इमेज में जाएंगे, क्योंकि ये जो फायरफ्लाई का नया वाला वर्जन है ये सिर्फ इसी में वर्क करता है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर हम लोग अपना Prompt को लिख लेते हैं और देखते हैं क्या हो पाता है। यहाँ पर हम लोग सेम Prompt लिखने वाले हैं, हनुमान जी मैं बनाना चाहता हूँ। तो, तो मुझे तो ऐसा लगा कि ai जो है ना हनुमान जी और गणेश जी में जो है ना अंतर नहीं कर पा रहा था और इसीलिए गणेश जी के हाथ में ही गदा पकड़ा दिया, मतलब कि आधे गणेश जी और आधे हनुमान जी को इसने कंबाइन करके बना दिया। मुझे कुछ ऐसा लग रहा फील हो रहा। तो आप ये पहले इमेज देखो तो ही आप नीचे कमेंट करना कि ये ai क्या कर रहा है नहीं कर रहा है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों कि इसने मतलब कि ai ने ऐसा कुछ कर दिया, मतलब कि शायद है ना ai समझ ही नहीं पाता, मतलब कि डिफरेंस नहीं कर पा रहा है कि हनुमान जी कैसे दिखते हैं, गणेश जी कैसे दिखते हैं और दुर्गा माँ कैसे दिखती हैं। तो दोस्तों होप आप ये समझ पा रहे होगी कि ai जो है ना अभी मतलब कि बेस्ट है, लेकिन उतना भी बेस्ट नहीं है कि आपको एकदम हर एक केस में आपको हंड्रेड परसेंट सही काम करके दे दे। ठीक है, ai काम कर रहा है, हाँ बहुत अच्छा काम कर रहा है, लेकिन हर एक चीज़ में ये सही काम नहीं कर पाता है दोस्तों। तो चलिए हम लोग कुछ और भी मतलब कि ट्राई करते हैं।
मैंने मतलब कि कुछ मतलब कि ब्यूटीफुल हाउस मैंने बनाने का सोचा है कि क्यों ना कुछ अच्छा सा हाउस बनाया जाए, घर बनाया जाए एक लेक के अंदर। तो ऐसा मैंने इमेज जैसे ही ट्राई किया तो ai ने तो बहुत अच्छे से बना दिया। और मुझे तो ये भी लग रहा था कहीं ना कहीं कि ai जो है इंटरनेट पर से सीधे डाउनलोड करके हम लोगों को दिखा रहा है, लेकिन नहीं, एडोब वाले दावा करते हैं कि ये जो है ना ai जो है खुद से जनरेट करता है, खुद से बनाता है इसको। ठीक है दोस्तों, तो हम लोग यहाँ पर तो मतलब कि फ़ोटो था तो इसमें हम लोग थोड़ा कुछ ऐसा ऐड करने वाले हैं जो कि हम लोगों को लगे कि नहीं भाई ये ai नहीं बना है। अभी तो आपने इमेज देखा, वो तो देखने से लग रहा था कि हाँ भैया ये तो कोई भी फ़ोटो क्लिक करके भी डाल सकता है। तो यहाँ पर जैसे ही आप Prompt लिखते हो ना नए वाले adobefirefly में, तो यहाँ पर आपको कुछ सजेशंस भी मिलते हैं कि आपको क्या-क्या चाहिए। तो मैंने जैसे ही सजेशंस पे लेकर के मैंने टिक किया तो ai ने कुछ जनरेट करके दिया मुझे, जो कि आपके सामने रिजल्ट है, यहाँ पर आप देख सकते हो। बस थोड़ा देर वेट करने का ज़रूरत है। तो यहाँ पर आपने देख लिया कि ये कैसा है। कुछ मतलब कि Prompt जो है ना ai जो है खुद आपको सजेस्ट करता है कि क्या आप ऐसा बनाना चाहते हैं, क्या आप ऐसा बनाना चाहते हैं, तो आप अपने हिसाब से इसको मतलब कि कर सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पर आप घर को देख पा रहे होगे तो ये थोड़ा कार्टून टाइप लग रहा है, तो मैंने इसको थोड़ा सा क्लियर स्टाइल दे दिया कि मुझे मतलब कि कार्टून वाला टाइप नहीं चाहिए, मुझे अच्छा चाहिए, मतलब कि जो रियल हो ना कि कार्टून वाला हो। तो मैंने इसलिए ये फ़ोटो पे क्लिक कर लिया है, आर्ट वाले से हटा दिया है और देखते हैं कि क्या मतलब कि एकदम realistic इमेज हम लोग को मिल पाता है। तो यहाँ पर देखने से थोड़ा बहुत बोल सकते हो कि हाँ realistic है, लेकिन उतना भी ये realistic नहीं है, ये आपको भी पता है। तो इसमें कुछ कहना ही नहीं है। इसको मैं डाउनलोड कर लेता हूँ आप लोगों के साथ शेयर करने के लिए। जब मैं साइट पे मैं कुछ ढूंढ रहा था तो मुझे मतलब कि कुछ एक्सपेरिमेंट करने का मन किया, तो मैंने बस रैंडमली इस इमेज को सिलेक्ट किया और आप भी ऐसा कर सकते हो इस इमेज को सिलेक्ट। और यहाँ पर मुझे मतलब कि कुछ मन कर रहा था कुछ करने का, जैसे कि यहाँ पर sugar skull figure with an, मतलब कि यहाँ पे जो भी Prompt है आप यहाँ पर इसको पढ़ सकते हो और इसमें थोड़ा सा भी इसके Prompt में आप चेंजेस करते हो तो वो जो भी आप चेंजेस करोगे उसके हिसाब से आपका इमेज जो है जनरेट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो हम लोगों ने क्या किया है ना, आप भी ऐसा कहीं से भी ये Prompt उठा सकते हो। और यहाँ पर देखिए sugar skull figure with an astronautic guitar जो यहाँ पे लिखा हुआ है, तो मैंने यहाँ पे स्कल फिगर को हम लोगों ने क्या कर दिया ना, कुछ यहाँ पर हम लोग कुछ चेंज करके देखते हैं। ठीक है, यहाँ पर जैसे ही चेंज करके देखिएगा तो आपको समझ में आएगा कि ai कैसे वर्क कर रहा है। तो मैंने यहाँ पे सबसे पहले ब्यूटीफुल गर्ल लिखा है ताकि हम लोग ये देख पाए कि क्या वो जो स्कल का पहले फ़ोटो था क्या ये एक खूबसूरत लड़की से रिप्लेस हो जाता है। बाकी सब मुझे वही चाहिए, बस एक गर्ल की इमेज चाहिए। तो मैंने ये लिख करके दे मतलब कि Prompt तो दे दिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये इमेज भी जनरेट हो चुका है।
तो हाँ, कह सकते हैं कि आप Prompt जितना अच्छा से लिखोगे उतना अच्छा से ये जो है ai काम करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे ब्यूटीफुल गर्ल से हम लोगों ने ट्राई कर लिया और यहाँ पे मैंने बहुत सारा ट्राई किया है। जैसे कि मैं यहाँ पे अब गणेश जी लिखने वाला हूँ, मतलब गणेश जी के हाथ में मैं गिटार पकड़ाने वाला हूँ, सोचिए कैसा लगेगा। तो बस आपको ये सोचना है, Prompt लिखना है और इमेज तैयार आपके सामने है। तो ये गणेश जी का जो है ना इमेज मतलब कि बहुत ही आसानी से ये बना पाता है ai, इसलिए मैंने मतलब कि इसको सिंपल ही दिया है, उतना ज़्यादा नहीं दिया। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि गणेश जी के हाथ में गिटार। आप लोग प्लीज़ नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना कि ये गिटार कैसा लग रहा है गणेश जी के हाथ में, कि क्या ये इमेज ऐसा होना भी चाहिए, एग्जिस्ट होता भी है या नहीं होता है, ये चीज़ मुझे आप लोग ज़रूर कमेंट करके बताना। और यहाँ पर आपको जो कुछ भी मतलब कि यहाँ पे लिखना हो, एज ए जैसे कि गणेश जी के जगह पे आप हनुमान जी लिख करके ट्राई कर सकते हो, दुर्गा माँ लिख करके ट्राई कर सकते हो, बहुत सारा चीज़ लिख करके ट्राई कर सकते हो। और मेरे माइंड में आ रहा था कि क्यों ना एक मतलब कि कोई भी एनिमल का नाम लिख करके ट्राई किया जाए, कि मतलब क्या हम लोग कोई एनिमल का नाम लिख के देंगे तो क्या ये जनरेट कर पाता है या नहीं कर पाता है, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर चलिए हम लोग अपने Prompt को एडिट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं अपने Prompt को यहाँ पर से गणेश जी का हटा करके मैंने यहाँ पे एक Cat डाल करके देखा है कि क्या ये कैसा जनरेट कर पाता है। तो मैंने यहाँ पे Cat लिख दिया है और मतलब कि वेट करते हैं थोड़ा सा कि ये क्या जनरेट कर पाता है। ये सब जो कुछ भी है ना आपके इंटरनेट पे भी डिपेंड करता है कि आपका इंटरनेट कितना ज़्यादा फास्ट है। मैं यहाँ पे फाइव जी यूज़ कर रहा हूँ। तो यहाँ पर ये देख सकते हैं कि इमेज ही बहुत ही अच्छे से क्रिएट हो चुका है। और ai हम लोगों का भाषा, हम लोगों का भाषा तो नहीं कह सकते हैं, लेकिन हाँ ये जो लैंग्वेज समझता है उस लैंग्वेज में आप इसको समझाओगे तो ऑफ कोर्स ये बहुत अच्छा रिजल्ट देता है आप लोगों को, ठीक है। तो मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। अगर आपको ऐसा ही कुछ वीडियो चाहिए तो नीचे कमेंट कर देना, और ये मैंने यहाँ पे जितना भी Prompt यूज़ किया है वो सभी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे।